बॉलिवुद के भाईजान यानि सल्मान खान जल्द ही रैमो की डांस बेस्ट फिल्म में नज़र आने वाले हैं ऐसी खबरे काफी इन दिनों से सुर्ख्यां बटो रही थी बताया जा रहा था कि भाईजान इस फिल्म को लेकर काफी एक्साइट भी है लेकिन लगता है रैमो का सल्मान के साथ काम करने का सपना सपना ही रह जाएगा मीडिया रिपोर्ट्स की माने तो सल्मान खान को लगता है कि ये करेक्टर उन पर सूट नहीं करेगा साथी फिल्म के लिए उन्होंने रिप्लेस्मेंट भी ढूर निकाला है बताया जा रहा है कि सल्मान ने रैमो को वरुंधवन का नाम सुझाया है आप सोच्ट जरूरे होंगे कि आखिर अचानक ऐसा भी क्या हो गया जो सल्मान ने इस फिल्म से किनारा करने का मन बना लिया तो जनाब वज़ा ये है कि सल्मान अपने किरदार से खुश नहीं थे वो फिल्म में एक छोटी लड़की के पिता के रूप में नजर आने वाले थे इस फिल्म में उन्हें खूब सारा नाजगाना भी करना था सल्मान को लगता है कि ये किरदार उनके लिए नहीं बना है यही वज़ा है कि खबरों का बजार काफी गरम है कि सल्मान ने इस फिल्म से अपने हाथ पीछे खिश लिये है वहीं खबरी ये भी आ रही है कि रैमों ने सल्मान को काफी मनाने की कोशिश भी की है लेकिन भाईजान ने एक बार कमिट्विंट कर दी तो फिर वक्त किसी की नहीं सुनते सुत्रों का कहना है कि सलमान ये डिसीशन ट्यूबलाइट की खराब रिस्पॉंस की वज़ा से लिया है अरे भई ये तो आप जानती हैं कि हाली में सलमान की फिल्म ट्यूबलाइट का बॉक्स ऑफिस पर काफी बुरा हाल रहा था लगता है यही वज़ा है कि वो फिर से ऐसी गलती नहीं धुराना चाहते हैं और इसी लिए उन्होंने इस फिल्म से पला जाड़ लिया NMF News की रपोर्ट